Welcome to this video students. In this video we are going to do exercise number 5.2 question number 17 and 18. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 क्या दिया है, फाइंड द ट्वेंटियथ टर्म। ठीक है, अब यहाँ पे ट्वेंटियथ टर्म इतना पढ़ के डायरेक्ट आपको नहीं लिख देना है कि A twenty is equal to A plus nineteen D, फिर ये हो जाएगा हमारा थ्री, डी हो जाएगा फाइव और यहाँ पे सोल्व कर देंगे। ठीक है, इस तरीके से इतनी जल्दबाजी कोई भी क्वेश्चन में नहीं करनी है। ठीक है, मैथमेटिक्स में आप जब भी कोई क्वेश्चन सोल्व करते हो तो सबसे पहले क्वेश्चन को पूरा पढ़ना है, तो ही आपका आंसर सही होगा। तो twentieth term from the last term, ठीक है, कि आपको ट्वेंटियथ टर्म फाइंड करना है, लेकिन वो कहाँ से फाइंड करना है, लास्ट टर्म से, यहाँ से ट्वेंटियथ टर्म फाइंड करना है। ठीक है, तो इस तरीके का जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है कि टर्म फाइंड करो फ्रॉम लास्ट टर्म से, तो हम क्या करेंगे, जो हमारा लास्ट टर्म होगा ना उसको हम फर्स्ट टर्म कंसिडर कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा ए इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, 253 हो जाएगा। ठीक है, और डी में भी कुछ चेंजेस आएगा। डी में क्या चेंजेस आएगा, ठीक है, जब हमें लास्ट टर्म वाला नहीं दिया होता है तो हम डी किस तरीके से फाइंड करते हैं, एट माइनस थ्री इस तरीके से फाइंड करते हैं। तो यहाँ पे लास्ट टर्म वाला जब क्वेश्चन आता है तो हम उसको उल्टा कर देंगे, एट माइनस थ्री की जगह हम क्या लिख देंगे, थ्री माइनस एट। तो यहाँ पे डी आ जाएगा हमारा थ्री माइनस एट, और थ्री माइनस एट मतलब कितना होता है, माइनस फाइव होता है। ठीक है, यहाँ पे आप सीरीज को भी इस तरीके से उल्टी करके लिख सकते हो कि AP लास्ट टर्म है उसको पहले लिख दो, फिर यहाँ पे डॉट डॉट डॉट, तो यहाँ पे भी क्या लिख देंगे, डॉट डॉट डॉट, फिर क्या आएगा थर्टीन एट और थ्री, थर्टीन एट और थ्री। तो यहाँ पे फर्स्ट टर्म क्या हो गया टू फिफ्टी थ्री। डी, तो डी किस तरीके से हम फाइंड करते हैं, आगे वाला टर्म माइनस पीछे वाला टर्म, तो यहाँ क्या हो जाएगा three minus eight is equal to minus five. तो यहाँ पे इस तरीके से ए और डी फाइंड करना है। ठीक है, ये वर्ड याद रखना है, लास्ट टर्म। जब हमें लास्ट टर्म से कुछ टर्म फाइंड करना हो तब हम लास्ट टर्म को फर्स्ट टर्म ले लेंगे, और डी फाइंड करने के लिए भी हम उल्टी प्रोसेस करेंगे। ठीक है, एट माइनस थ्री की जगह हम क्या कर देंगे, थ्री माइनस एट। ये इतनी चीज़ें याद रखनी है तो क्वेश्चन इजीली आप सॉल्व कर पाओगे। अब आगे देखते हैं क्या करना है, ट्वेंटियथ टर्म फाइंड करना है। तो ट्वेंटियथ टर्म का आप फॉर्मूला रख देंगे ए ट्वेंटी। ठीक है, ट्वेंटियथ टर्म मतलब क्या होता है ए ट्वेंटी, और उसका फॉर्मूला क्या होता है, ट्वेंटी से एक कम मतलब nineteen D. Okay, twenty is equal to A कितना दिया है, two fifty three plus nineteen minus five. ठीक है, टू फिफ्टी थ्री, ये हमें क्या मिला A twenty plus minus minus होगा। ठीक है, इसका मल्टीप्लिकेशन का आंसर क्या होगा, माइनस, और नाइनटीन फाइजा होता है नाइन्टी फाइव। तो यहाँ पे हमें ए ट्वेंटी मिलेगा, two fifty three minus ninety five करते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन माइनस फाइव होगा एट, इसका हो गया फोर। ओके, ये हो जाएगा फोर्टीन और इसका हो जाएगा वन, फोर्टीन माइनस नाइन होगा फाइव और वन, तो यहाँ पे आंसर होगा वन फिफ्टी एट। ठीक है, तो यहाँ से ट्वेंटियथ टर्म, इस टर्म से हम अगर हम पीछे पीछे जाते जाते हैं तो ट्वेंटियथ टर्म क्या मिलता है वन फिफ्टी एट। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन खत्म होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन। तो यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ते हैं, the sum of fourth term and eighth term is twenty four and sum of sixth term and tenth term is forty four. तो आपको फाइंड क्या करना है, फर्स्ट थ्री टर्म, मतलब आपको ए फाइंड करना है first term, second term find करना है ए टू और थर्ड टर्म फाइंड करना है ए थ्री। ठीक है, ए मिल जाएगा हमारा फर्स्ट टर्म होगा, ए टू मतलब क्या होता है ए प्लस डी, ठीक है, टू से एक कम मतलब वन डी, और ए थ्री मतलब क्या होता है ए प्लस टू डी। तो ये तीन चीज़ें हमें फाइंड करनी है, उसके लिए हमें क्या चाहिए, ए चाहिए और डी चाहिए, तो ये हमें चीज़ें फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें ए और डी फाइंड करने के लिए कुछ कंडीशंस दिए, उसका यूज़ करके हम ए और डी फाइंड कर लेंगे। जैसे यहाँ फर्स्ट कंडीशन पढ़ो, द सम, सम मतलब क्या होता है एडिशन, ठीक है, किसका addition, of fourth term and eighth term. तो सम ऑफ, यहाँ पे कंडीशन लिख देंगे, the sum of fourth term and eighth term is twenty four. तो फोर्थ टर्म होता है ए फोर और एट्थ टर्म होता है एट, उसका सम मतलब उसका एडिशन, और उसका एडिशन इज कितना है ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो इस तरीके से फर्स्ट कंडीशन के ऊपर से हम एक इक्वेशन बना लेंगे। इक्वेशन को थोड़ा सोल्व करें तो ए फोर मतलब क्या होता है फोर, फोर से एक कम मतलब थ्री डी प्लस एट का हम क्या लिख देंगे A plus seven D is equal to twenty four. A plus A क्या हो जाएगा टू ए और D three D plus seven D क्या हो जाएगा ten D is equal to twenty four. ठीक है, यहाँ पे याद रखना है कि सेम टर्म्स सेम टर्म्स के साथ ही ऐड करने हैं। जैसे ये ए वाला टर्म है तो ए वाले टर्म के साथ ही ऐड होगा, one A one A two A. D वाला जो टर्म होता है वो डी वाले टर्म के साथ ही ऐड होता है, तो three D seven D ten D. ठीक है, यहाँ पे तीन डी है, यहाँ पे सेवन डी है, तीन और सेवन मिलके कितना बन जाएगा टेन बन जाएगा। तो यहाँ पे सेम टर्म्स देखने और सेम टर्म्स एक दूसरे के साथ ऐड करने, ऐसा नहीं कि इन दोनों को ऐड कर देना है और यहाँ पे फोर लिख देना है, one plus three four, one plus seven eight, इस तरीके से नहीं करना है। ओके, ए वाला जो टर्म है वो ए वाले टर्म के साथ ही ऐड होगा और जो डी वाला टर्म है वो डी वाले टर्म्स के साथ ही ऐड होगा। तो इस तरीके से एडिशन भी आपको अच्छे से करनी है। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट इक्वेशन बन जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम सेकंड इक्वेशन बनाएंगे सेकंड कंडीशन के ऊपर से। तो यहाँ पे सेकंड कंडीशन स्टार्ट हो रही है एंड सम ऑफ सिक्स्थ टर्म, ठीक है, सम दिया है, सम मतलब एडिशन किस किस का, तो of sixth term and tenth term. तो यहाँ पे कंडीशन लिख देंगे, यहाँ स्टेटमेंट लिख देंगे हम पूरा ये वाला कि sum of sixth term and tenth term is forty four. Okay, sixth term और टेंथ टर्म उसका क्या दिया है, सम, सम मतलब एडिशन, और कितना दिया है 44। तो इसको थोड़ा सोल्व करेंगे तो वहाँ से हमें सेकंड इक्वेशन मिल जाएगा। ए सिक्स की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस फाइव डी, और ए टेन की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, A plus nine D is equal to forty four. ठीक है, वापस यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, सेम सेम टर्म्स को ऐड करें तो ए वाला टर्म ए वाले टर्म्स के साथ ऐड हो जाएगा। यहाँ पे एक ए, यहाँ पे दूसरा ए, तो दोनों ऐड होके क्या बन जाएंगे, दो ए। ठीक है, टू ए। नेक्स्ट यहाँ पे पाँच डी, यहाँ पे नौ, पाँच और नौ कितना हो जाएगा, fourteen D is equal to forty four. तो यहाँ पे हमारा सेकेंड इक्वेशन बन जाएगा। और इन दोनों इक्वेशन को सोल्व करके हम ए और डी फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पे देखो दोनों का ए वाला जो टर्म है वो सेम है, तो क्या करेंगे, अब जिसके पास ज़्यादा डी होते हैं ना उस उसमें से हम उस इक्वेशन को हम ऊपर रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे subtract equation one from equation two. ठीक है, वन में से टू में से वन को क्यों माइनस किया, क्योंकि टू के पास ज़्यादा डी है, वन के पास कम डी है, इसके पास फोर्टीन है, इसके पास टेन है, तो जिसके पास ज़्यादा डी होते हैं उसको हम ऊपर रखेंगे। तो two A plus fourteen D is equal to forty four ऊपर आएगा और two A plus ten D is equal to twenty four नीचे आएगा। ठीक है, टू ए को कट करने के लिए इसकी साइन चेंज कर देते हैं तो टू ए हो जाएगा कट, फोर्टीन माइनस टेन हो जाएगा four D is equal to forty four minus twenty four is equal to twenty. तो यहाँ से हमें डी इज इक्वल टू कितना मिल जाएगा, फोर जाएगा डिवीजन में तो twenty by four D is equal to मिल जाएगा फाइव। अब डी जैसे हमें फाइव मिल जाता है, ठीक है, उस उसके बाद हम यहाँ पे पुट कर देंगे इक्वेशन वन के अंदर, put D is equal to five in equation one. तो इक्वेशन वन हमें मिला था two A plus ten D is equal to twenty four. यहाँ पे डी हम रख देते हैं फाइव, तो डी की जगह फाइव रखे तो टेन फाइव हो जाएगा फिफ्टी। ठीक है, two A plus ten five ज़ा fifty is equal to twenty four. तो two A is equal to ये फिफ्टी जाएगा इस साइड माइनस में, तो ट्वेंटी फोर माइनस फिफ्टी हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सिक्स, और ए मिल जाएगा, ये टू डिवीजन में जाएगा तो माइनस ट्वेंटी सिक्स को अगर टू से डिवाइड करें तो ए इज इक्वल टू आएगा माइनस थर्टीन। और जैसे हमें ए मिल जाता है उसके बाद हम फर्स्ट थ्री टर्म फाइंड कर लेंगे, जिसमें से फर्स्ट टर्म होगा ए इज इक्वल टू हमें मिला minus thirteen, second term A two is equal to क्या होगा minus thirteen plus common difference five, तो हो जाएगा माइनस एट, और थर्ड टर्म हो जाएगा माइनस एट, उसमें फाइव ऐड कर दे तो हो जाएगा माइनस थ्री। तो यहाँ पे लिख देंगे first three terms are minus thirteen minus eight minus three. तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 18 भी खत्म होता है।
Okay, that's it for today students. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और यहाँ पे स्क्रीन पे आपको मेरी फोटो दिख रही होगी जिस पे क्लिक करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और स्क्रीन पे दूसरे दिखाए गए वीडियोस है जिसमें से आप इस चैप्टर के रिलेटेड कुछ बुक के क्वेश्चंस और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।